हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि अभी April के महीने में ये पता लगा है कि जो veterans हैं उनको यहाँ पे उनकी पेंशन जो है वो रिसीव नहीं हुई है। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आखिर क्या रीज़न है और किस वजह से उनको उनकी पेंशन नहीं मिली है। ओके, और वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी कुछ आपके साथ डिस्कस करूंगा, आपको पता लगेगा कि आखिर क्या रीज़न है और किस वजह से हमें जो है ये वाला इशू देखने को मिला है। ओके, चलिए अब बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कि आखिर क्यों यहाँ पे veterans को जो पेंशन है वो रिसीव नहीं हुई April के महीने में। अभी देखिए दोस्तों, अनअकैडमी पे आप लोग को बता दूं कि कॉम्बो एक्सटेंशन वीक चल रहा है, जहां पे आप लोगों को काफ़ी अच्छे ऑफर्स पर आप कह सकते हैं जो सब्सक्रिप्शन है ये मिल रहे हैं। अगर आप लोग हमारा कोड यूज़ करेंगे STUDY IAS तो आपको उसके बेनिफिट मिलेंगे। साथ ही दोस्तों अनअकैडमी लाइट है, तो अगर कोई आपका एक पर्टिकुलर वीक एरिया है, आपको सिर्फ उसकी प्रिपरेशन करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ। और दोस्तों नए बैचेज हैं जो कि 6 April से आप कह सकते हैं आज से ही स्टार्ट होने वाले हैं, तो जो बच्चे भी इंटरेस्टेड हैं वो जाके अवेल कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। 0% की ईएमआई भी अवेलेबल है और आप लोग के लिए यहाँ पे 15 मई को अनअकैडमी का अल्ट्रा कॉम्बैक्ट भी होने वाला है, तो आप लोग जाके इसमें खुद एनरोल कीजिए और एनरोल करते वक्त जो हमारा कोड है STUDY IAS उसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। गाइडेंस प्रोग्राम है दोस्तों आप लोग के लिए, जिसका बेनिफिट आप लोग ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, बता दूं कि लगभग 58,000 से ज़्यादा जो veterans हैं उन्होंने April के महीने में अपनी पेंशन रिसीव नहीं करी और इस बात को बताया यहाँ पे Ministry of Defence ने Wednesday को। अभी आपको बता दूं कि क्योंकि उन्होंने ये बोला है कि वो इंश्योर करेंगे इस बात को कि जिस भी तरीके से जो मनी है ये आप कह सकते हैं भेजी जा सके उन लोगों को जिनको रिसीव नहीं हुई है, जो कि 58,000 से ज़्यादा लोग हैं। अभी ये बात कहाँ से आई है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे जो Generals वगैरह हैं वो आप कह सकते हैं लाइट में आए, मतलब कि उन्होंने social media पर बताया है कि जो पेंशन वगैरह है ये April के महीने की नहीं आई है, तभी से आप कह सकते हैं ये बात हमें पता लगी है। अभी क्या रीज़न है क्यों इन्हें पेंशन नहीं मिली है, तो देखिए Ministry of Defence ने ये कहा है कि 58,275 जो veterans हैं उन्हें April के महीने में पेंशन नहीं मिली। क्यों? क्योंकि आपको बता दूं कि वो फेल हो गए थे अपना जो life certificate है उसे सबमिट करने में ऑन the SPARSH platform. अभी आपको बता दूं कि उस टाइम पे वहाँ की cut-off date थी कि 31 मार्च से पहले पहले उन्हें ये जो अपने certificate हैं ये आप कह सकते हैं सबमिट करने पड़ेंगे। Certificate जो है वो अब mandatory हो गए हैं, क्योंकि ये पहले November 2021 में सबमिट करने चाहिए थे, पर उसे एक्सटेंड कर दिया गया क्योंकि Covid-19 चल रहा था। उसके बाद फिर अब ये बताया है Wednesday में ही मिनिस्ट्री ने डायरेक्टली कि जो डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट है उन्हें immediately यहाँ पे आप कह देंगे पैसे भेज दें उनके अकाउंट में, जो भी आप कह सकते हैं क्रेडिट हुए हैं उनको उनके बैंक अकाउंट में 4 मई के इवनिंग को ही। ओके, मतलब कि उसी दिन भेज दिया जाए Wednesday को ही।
अभी SPARSH क्या है, तो SPARSH दोस्तों बता दूं आपको, सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन, रक्षा आप कह सकते हैं इसके नाम से भी जाना, जाना जाता है, और एक नया मेथड है जिस हिसाब से पेंशन डिस्ट्रीब्यूट होती है। ये आप कह सकते हैं इंट्रोड्यूस किया गया है as a part of modernisation of the ministry of defence and department of the defence account. इनके हिसाब से आप कह सकते हैं इसे लाया गया है। और इस, इस सिस्टम के अंदर जो पेंशन है वो डायरेक्टली क्रेडिट करी जाएगी बैंक अकाउंट में, सो जितने भी यहाँ पे पेंशनरी हैं उनको। अभी आपको बता दूं कि काफ़ी बड़ा रोल रहेगा बैंक का, क्योंकि वो एक मीडिएटर की तरह काम करेगा और एक कमीशन एजेंट भी रहेगा, उसे हटा दिया गया है। ओके, कमीशन एजेंट को हटा दिया गया है, अभी डायरेक्टली बैंक से सीधा आप कह सकते हैं उनके अकाउंट में पहुंच जाएगा। इससे दोस्तों क्या होगा कि जो सब्सटेंशियल फाइनेंशियल सेविंग है गवर्नमेंट की वो भी हो रही है, और उसके साथ साथ गवर्नमेंट का एक विजन है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी का, उसके हिसाब से भी हमें ये काम देखने को मिलते हैं। आपको बताऊं दोस्तों, जितने भी यहाँ पे वेटरन हैं उनकी यहाँ पे कंप्लेंट रही है SPARSH को लेके। अभी क्यों, देखिए वेटरन ने यहाँ पे बताया कि काफ़ी सारी कंप्लेंट उन्होंने दी है क्योंकि एक नया मेथड है जिस हिसाब से उन्हें पेंशन मिलेगी। अभी उसको लेके काफ़ी सारी आप कह सकते हैं कंप्लेंट ये भी आई है कि उसकी इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट नहीं है। कंप्लेंट ये भी आई है दोस्तों कि वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं कर पा रहे हैं। काफ़ी सारे ऐ-, ऐसे लोग हैं जिन्हें यहाँ पे जो रिमाइंडर है डॉक्यूमेंटेशन अपलोड करने का वो काफ़ी देर में पता लगता है, इससे कि उनकी जो पेंशन है वो भी स्टॉप हो जाती है। ये सारे आप कह सकते हैं दिक्कतें हैं जो कि हमें देखने को मिलती हैं। साथ ही दोस्तों इसमें आपको बताऊं कि ये भी कंप्लेंट है कि सैलरी गलत मिलती है, पेंशन डिटेल्स हैं जो अपलोड हुई हैं उसमें कोई क्लैरिटी नहीं है, डिफरेंस है डेटा में, एक्चुअल डेटा में और रियलिटी में क्या है, वहाँ क्या अपलोड हो रखा है। ये सारी कंप्लेंट जो है वो हमें SPARSH के प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलती है। एक बताऊं आपको, रिटायर्ड जनरल हैं, उन्होंने ये भी क्लेम करा है कि उनका जो यहाँ पे मंथली पेंशन स्लिप है वो आप कह सकते हैं नहीं दिखी है उन्हें सितंबर 2021 से। ओके, यहाँ पे आपको बताऊँ काफ़ी सारे यहाँ वेटरन ये भी हैं जो कि आप कह सकते हैं रिटायर्ड ऑफिसर्स थे और उन्हें यहाँ पे डिफिकल्टी हुई है माइग्रेशन के दौरान, आप कह सकते हैं ये जो नया ऑनलाइन मेथड है इसमें आने तक, जिसके अंदर आपके काफ़ी सारे जवान हैं, जे सी ओज हो गए, वो भी आप कह सकते हैं ऐसे हैं जिन्हें टेक्नोलॉजी इतनी सही तरीके से नहीं समझ में आती है। एक ये भी कंसर्न रहा है दोस्तों कि जो एबिलिटी है कि एक्सेस कर सके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को वो रिमोट एरियाज़ में इतनी ज़्यादा नहीं है, तो जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उन्हें और दिक्कत होती है, वो लोग इंटरनेट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। वेटरन दोस्तों ये भी बोलते हैं कि जो पेंशन डिस्ट्रीब्यूशन का मेथड है वो वाला बैंक वाला जो था पहले वाला वो काफ़ी एफिशिएंट था और वो टाइम टेस्टेड भी था। जो नया है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और इसमें यहाँ पे एडिक्वेट होने में भी थोड़ी दिक्कत उन्हें लग रही है। क्या हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री क्या कहती है SPARSH के बारे में? देखिए, मिनिस्ट्री ने स्टेट करा है कि जो SPARSH है वो फंक्शनिंग जो करता है एडिक्वेटली करता है और सक्सेसफुली यहाँ पे वो डिस्ट्रीब्यूट भी करता है पेंशन को 5 लाख पेंशनरीज को, जिनकी यहाँ पे रिटायरमेंट जो हुई है वो 1/1/2016 के बाद से हुई है। इसके अंदर दोस्तों 4.47 लाख ऐसे पेंशनरीज भी हैं जो कि यहाँ पे माइग्रेट हुए हैं ओल्ड सिस्टम से नए सिस्टम में मार्च 21-22 तक, मतलब कि अभी इस साल में ही इतने सारे लोग हैं जो कि इसमें आप कह सकते हैं बदला कन्वर्ट हो चुके हैं, मतलब कि उन्होंने पहला पुराना वाला सिस्टम हटा के नए सिस्टम में आ चुके हैं। पूरी एक डेडिकेटेड वेबसाइट है दोस्तों जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, यह W W dot SPARSH dot defence pension dot G O V dot in है।
जो कि कोई भी अगर क्वेरी आती है SPARSH से रिलेटेड उसके बारे में हेल्पलाइन नंबर है दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है, और इनमें आप लोग जो वर्किंग आवर्स है उनमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। जो डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट है दोस्तों उसका काफ़ी बड़ा ये मूव रहा था डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि यहाँ पे उसको उन लोगों को हटाना था जिन्हें यहाँ पे मल्टीपल आप कह सकते हैं पेंशनीज भी मिलती है, ओके, और उन्हें और भी पेंशन मिलती रहती है, अलग अलग ऑफिस में जाना रहता है, तो उन लोगों को भी दिक्कत होती है पेंशन से। अभी एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना दिया गया जिससे कि सिर्फ एक जगह आओ और वहीं सारी आपकी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। साथ ही दोस्तों ये एक रियल टाइम का ट्रैकिंग भी देता है जिससे कि हमें सही टाइम पे सॉल्यूशन प्रोवाइड करने में भी दिक्कत नहीं होती है। ओके, तो दोस्तों ऐसे कुछ बेनिफिट भी हैं इसके, कुछ नुकसान भी हैं क्योंकि लोगों को समझने में दिक्कत होती है, नया मेथड है। ओके, पर कुछ फ़ायदे कुछ नुकसान हर तरीके के हैं। अभी जो पेंशन नहीं आ रही थी वो इस वजह से आ रही थी क्योंकि लोग जो थे उन्होंने यहाँ पे आप कह सकते हैं कुछ सर्टिफिकेट जमा करने थे, वो नहीं हो पाए थे, इस वजह से जो पेंशन है वो एक्यूरेटली उन तक नहीं भेजी जा पाई। I hope कि आपको अब चीज़ समझ में आ गई होंगी कि क्या बातें हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.